हेलो दोस्तो एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटुप चैनल एक बार आज हमें एक और अच्छे प्रोडेक्ट का रियू करने वाले हैं जिसका नाम है माजून सुपारी पाक हमदग कंपणी दुवारा बनाया है प्रोडेक्ट है काफी इसके माजून के उपर भी आपको हमदग कंपणी का लोगो देखने को मिल लाएगा यह काफी ही अच्छी दवाई है और पुर्सों और महिलाओं में दोनों में ही इस्तिमाल की जाने वाली देशी उनानी दवाई है बहुत ही जबरदस त्रेजल डिस दवाई का आता है हमें जो इसकी नीचे की पैकिन है वो भी आपको दिखाते दो हूं जिसके आपको हमदग कंपणी का लोगो देखने को मि देगा जिससे कि आप सही प्रोडेक्ट की पेचान कर सकते हैं दोस्तों अब माजन सुपारी पाक का क्या फाइदा मिलने वाला है किस तरीके से इसका इस्तिमाल करना है इन सभी की जानगारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं और दोस्तों आप हमारी वीडियो चैनल इसके उनानी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और प्रेश करना न भूले ताके आने वाली नए वीडियो की नोटिपिजिन सबसे बेल आपको मिल सके हैं तो दोस्तों वीडियो शुरू क है उसकी वजह से टाइमिंग की परेषानी रहती है और जलदी इए सिग्रब्बतन हो Hunting आ जाता है जेहां दोस्तों इन शबी बीमारी में काफी काम करती है माजण सिपारीपांग अगर कि कमर कटती है पेशाब में सपेद साज इपचिपा पदार जाता है तब भी आप इस माजून का इस्तिमाल कर सकते हैं काफी ही अच्छी दवाई है इसके साथ यह वीजे को गाड़ा करती है और काफी ही जो सरीर की जो कमजोरी होती है काफी बढ़ जाती है उसमें भी बहुत काफी फायदेवर साबित होती है जैसे कि मैलाओं में लिकोरिया की बिल्बिल समस्या को जड़ से कदम कर देती है इसके साथ यह बच्चे दानी की कमजोरी को भी दोर करती है और मैलाओं में जादे दर जो समस्या देखने को मिलती है वो लिकोरिया की सबस्यादिक मिलती है उनका जो कमर कटती है शपेज सा चिपचिपा पदारत आता है बच्चे दानी काफी कमजोर हो जाती है जिन मेलाव के उनके लिए भी काफी ही फायदेवर साबित होता है कुछ मेला यह ऐसी होती है कि उनकी बच्चेदानी कमजोर हो जाती है जिसकी वज़े से गरबधारण नहीं कर पाती तो उनके लिए बहुत खास दवाई है इसके सेवन के बाद उनका गरबधारण हो जाता है और लिकोरिये को भी एक कंट्रोल में करती है तो दोस्तों आईए जान लेते हैं किनकिन फॉर्मले से कंपनी ने यह माजून बनाया है कंपनी ने इसमें कंसफेद, गोफरू, मगज, नरजील, सालम, मिस्री, दार्शीनी, लोंग, इलाइची, खुर्द, गुल, सुपारी, जाइफल, छाल, और कचनाल, चाल, कीकर, जाफरान इसके साथ साथ कंपनी ने माजून, सुपारी पार्ग में जे मिला है, वो मिला है, अरड़ मून, अरड़ मून के साथ, गौन, जिरियान, निसास्ता बिरियान, मगज, बादाम, बिरियान, जिहां दोस्तों, इन बहुती बैतिल, पाउर, नुक्सों से company ने ये माजून तयार किया हुआ है अब इसके खाने की बारे में जानते हैं कि आपको किस तरीके से इसका इस्तिमाल करना है ये माजून आप 10 गाराम सुबह शाम, 500 मिलएई दूद के साथ इस्तिमाल करना है जिहां दोस्तों अब freeze की बात कर लेते हैं आपको इस दवाई पर क्या phrase करना है इसमे खटी बादी चीजें आपको freeze करना है जिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही नेक्ष्ट वीडियो मिलते हैं कोर अच्छे प्रोडेक्ट के साथ में अगर आपको हमारी वीडियो अच्छ लगी तो इसे लाइक शेयर करना न बोले और हमारे यूटुब चैनल एसके उनाने को सब्सक्राइब करना न बोले तो दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुर अच्छी वीडियो के साथ में